हरो दोस्तों देखते हैं एक्सराइज 5 पॉंट बनका क्या पूछा है फान दा मल्टी क्लियेटिव इन्वर्ज मल्टी क्लियेटिव इन्वर्ज ओफ इच ओफ दा कॉंपलक्स नंबर गिविन इन दा एक्सराइज 11 टू 13 11 मतला 11 कुश्चन यह गया और 12 और 13 कुश्चन और दिये गया है उन्हें भी करते हैं हम सौल्ट तो इन्हें किस नंबर में लिखना है जैड इस्कल 2 हमें से इपूट कर सकते हैं क्या जैड इस्कल 2 मल्टिकलेट कॉंपलक्स नंबर में क्या होता था इस तरह से दिये गोते थे आई जीकल 2 दिया है ठीक है तो ए प्लस आई-बी की फॉर्म में करणवर्ड कर यह से यह यह वाला कुश्चन है न यह पहले से लिख सकते हैं, तो अब हम क्यों ना इस question को rationalize कर दें, क्योंकि हम i को नीचे तो छोड़ नहीं सकते हैं, i को नीचे छोड़ नहीं सकते हैं, तो हम इस question को rationalize कर देता हैं, कर देंगे तुम्हारा answer आएगा, जेड उकल 2, बन अपोन 4-3i, इंटू 4-3i, अपोन 4-3i, ठीक है, चलिए, अब यह क्या लिखा हुआ है, बन अपोन, Z is equal 2 Qyāワ jijuk 4 plus 3i इसके इस में mtip tangible ऐगी गो तो 4 plus 3i अब इसके इस में करेंगे तो कितना ہو जाबी 16 16 और plus 9 इसके square करेंगे और इसके square करेंगे तो 4 का square और minus 3i का square ठीक है इस तरह से करेंगे चलिए क्यों इनका square करेंगे आगर जाँ मन्टी भुलाइक तो 16 हो जाएंगी है, फिर इसका सम्झाole्प करेंगे ठीके इसकास में करेंगे फिर इसका सम्झा एक िहाँ तो यह इनस घ्राय को यह वाला तर्म न मरशिगा बरिक लिख दए है बनअ पोघ्र में जाए 25 2 कितना 4 प्लस के 3i और यहां हो जाए 16 और माइनस के 9i स्केर होगे 9i स्केर होगे अब i2 की value होती है is equal to minus 1 यह identity value होती है इसकी तो लिख देंगे 1 upon z is equal to 4 plus 3i upon 16 minus 3 into 1 क्योंकि i की value मैंने put कर दिया अब 25 को कैसे लिख सकते हैं हम देखिए बन अपॉन जैड इस उकल टू तो फोर प्लस के 3i अपॉन 16 माइनस प्लस के हो जाएंगे इसका मैं मंटिपलाय करेंगे तो प्लस के 9 हो जाएंगे इन्हें दोनों प्लस कर लीजिए तो कितना आ जाएगा अब 25 को कैसे लिख सकते हैं हम देखिए बन अपॉन जैड इस उकल टू फोर के नीचे भी 25 और प्लस के 3i के नीचे भी 25 यह हमारा आंसर हो गया ठीक है इस तरह सी कुष्ण कंप्लिक और देखते हैं कुष्ण नमर इसका 12 यह कुष्ण दिया गया है रूड फाइफ प्लस के 3i सिर्फ इतना सा कुष्ण है यह ब्रैक्ट नहीं है ओके तो क्या करेंगे जैड इसकल टू रूड फाइफ प्लस के 3i तो मैं लिख सकते हैं से बन अपॉन जैड इसकल ट तो रेस्नलाइस करने के लिए क्या होता है जैड इसकल टू बन अपॉन रूड फाइफ प्लस के 3i और इंटू में यह प्लस का उपर मानस का मन्टिबलाई कर तो मान रूड फाइफ मानस के 3i अपन रूड फाइफ मानस के 3i उपर नीचे दोनों का मानस साइं कर देते हैं जहां प्लस का होता हुवा मानस कर देते है तो मानस का कर देते हैं तो बन अपन रूड थ्री अपन रूड फाइफ मांस के 3i आई अपन इसके इसमें करें के तो क्या आजाएग देखें रूड फाइफ का स्केर और माइनस के 3i का स्केर इनका स्केर खोल देंगे तो क्या जाएगा देखे 1 अपॉन जैड तो रूड 5 माइनस के 3i और यहां 5 बचेगा हमारा माइनस के 3i स्केर और i स्केर की वेलु होती है इस उकल टू माइनस के 1 तो next point वाम पूट कर देते हैं i के वेलू z उकल टू रूड 5 मानस के 3i अपॉन 5 मानस के 3 इन 2 मानस के 1 ओके लिख दें one अपॉन z रूड 5 मानस के 3i as it is जैसा लिखा है minus के 5 को इसके इसमें करेंगे तो 3 हो जाएगे ठीक है तो one अपॉन z उकल टू रूड 5 मानस के 3i अपन में एट और एट इन दोनों के नीचे लिखे देंगे तो यहारा अंसर हो जाएगा तो रूट फाइब अपन एट और मानस के फ्री आई अपन एट यहारा अंसर हो गया आसा करता हूँ आपको दोनों कुसन समझ में आये होंगे और वीडियो में लाश तक बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद लाइक करें सेर करें सब्सक्राइब बरना ना भूलें जय हिन जय वारग